Hello एवरीवन, आज हम लोग मॉडल नंबर थ्री भी लेकर आए हैं। इलेक्ट्रिकल फर्स्ट सेमेस्टर का होगा, इसी इसी सब्जेक्ट को जो civil है वो सेकेंड सेमेस्टर में पढ़ेंगे, ठीक है। तो मॉड्यूल नंबर थ्री ए करवा दिया गया है, वहाँ पे फर्स्ट ऑर्डर का था, यहाँ पे सेकेंड ऑर्डर का यानी हायर ऑर्डर का होगा, ठीक है। तो यहाँ पे जो सबसे पहले क्वेश्चन अराइज होता है कंप्लीट और जनरल सॉल्यूशन, ठीक है, यहीं से क्वेश्चन स्टार्ट हुआ है, यहीं से हम लोग पढ़ना स्टार्ट करेंगे। आपका क्वेश्चन ये आपका जो सिलेबस है वहाँ पे लिखा होगा कि आपको क्या निकालना है, कम्प्लीमेंट्री फंक्शन निकालना है और पार्टिकुलर इंटीग्रल निकालना है। आप अपने सिलेबस में देखेंगे, ठीक है, मॉड्यूल बी में लिखा होगा। तो इसी को बोल y is equal to y मतलब एक कंप्लीट सॉल्यूशन होता है कब, जब यहाँ पे कम्प्लीमेंट्री और पार्टिकुलर इंटीग्रल को मिला दिया जाता है, ठीक है, दोनों को ऐड कर दिया जाता है। तो हम लोग बारी बारी से निकालना सीखेंगे। आइए मेरे साथ बन चलते हैं आगे टॉपिक पे। तो यहाँ पे क्वेश्चन क्या हो सकता है, d x upon d y, जो d y upon d x है, तो यहाँ पे डिपेंडेंट वेरिएबल वाई है और इंडिपेंडेंट कौन है, एक्स है, तो उसका कंप्लीट सॉल्यूशन निकालना है। वाई के टी के रिस्पेक्ट में भी हो सकता है, एक्स को एक्स का टी के रिस्पेक्ट में भी हो सकता है, जेड को वाई के रिस्पेक्ट में भी हो सकता है, तो किसी भी तरह से कुछ भी हो सकता है, ठीक है। यानी वाई के रिस्पेक्ट में वाई का निकलेगा और एक्स को करना है तो एक्स का निकलेगा, यानी मिला जुला के आपको लास्ट वर्ड में बोले तो सी एफ निकालना होता है और पी आई निकालना होता है और दोनों को ऐड कर देना होता है, बल्कि वो किसी में रहे, ठीक है। चलिए तो हम लोग बारी बारी से उसको देखते हैं। कुछ सिंबॉलिक फॉर्म आपको बता दिया जाता है, बेसिक जीरो से उठाएं बाबू। देखिए ये सबको स्किप भी कर सकते थे, डायरेक्ट क्वेश्चन भी बता सकते थे, लेकिन एकदम जीरो लेवल से उठा रहे हैं क्योंकि आपका पढ़ा हो नहीं पढ़ा हो तो यहाँ पढ़ने आए तो आपको कुछ बेसिक से होना चाहिए, ठीक है। तो हम y equal to C F plus P I निकालेंगे, तो इसका ज़रूरत नहीं है, ये ऑटोमेटिक आप समझ जाइएगा, ठीक है। अगर नहीं भी कुछ समझ में, जैसे ऐसे में तो कुछ समझने वाली बात नहीं थी, लेकिन फिर भी एक बार रिपीट कर देते हैं अगर किन्हीं को लग रहा हो तो, ठीक है। एक बार रिपीट कर देते हैं कि देखिए बाई के बाई को एक्स के रिस्पेक्ट में डिफरेंशिएशन किए तो बाई यहाँ क्या है, डिपेंडेंट है, और एक्स क्या है यहाँ इंडिपेंडेंट है, तो बाई इजकल टू क्या हो जाएगा, C F plus P I. Y को टी के रिस्पेक्ट में, तो बाई डिपेंडेंट है, टी यहाँ क्या है इंडिपेंडेंट है, तो y equal to C F plus P I. लेकिन वही एक्स को टी के रिस्पेक्ट में, तो यहाँ पे एक्स क्या हो गया, डिपेंडेंट हो गया, और टी क्या हो गया, इंडिपेंडेंट हो गया। और जो आपका जनरल सॉल्यूशन निकलेगा वो क्या निकलेगा, x equal to C F plus P I, मतलब वहाँ भी ऐसा ही निकलेगा। और जेड को वाई के रिस्पेक्ट में कहते हैं z dependent y independent, z का वैल्यू क्या हो जाएगा, C F plus P I. हम लोग बारी बारी से सारा पॉइंट देखेंगे। अब कुछ सिंबॉलिक फॉर्म यहाँ पे यूज होता है। अगर कहीं भी आपको d x upon d upon d x मिले तो उसको नाम देंगे हम डी, ठीक है। और d two upon d x square रहे तो उसका नाम देंगे डी टू, यानी डबल डेरिवेटिव रहे तो यहाँ डी स्क्वायर, ट्रिपल रहे तो यहाँ पे डी क्यू, ठीक है। यानी सिंगल एक बार डिफरेंशिएशन रहेगा तो नाम क्या दीजिएगा, डी, दो बार रहेगा तो क्या नाम दीजिएगा, डी स्क्वायर, तीन बार रहे तो क्या दीजिएगा, D cube, कोई दिक्कत? चलिए डी और D square D cube are called differential operators और ऑपरेटर, ठीक है। ये डी को आप DIFFERENTIAL OPERATORS कहिए या ओनली ऑपरेटर कहिए, ठीक है। चलिए फ्लो चार्ट क्या सी एफ का कैसे हम लोग बनाएंगे, फ्लो चार्ट में बता देते हैं, यानी वर्किंग रूल कैसे कैसे बनाते हैं हम लोग। तो सबसे पहले लीनियर DIFFERENTIAL EQUATION जो दिया रहता है उसको सिंबॉलिक फॉर्म में कन्वर्ट करते हैं। बहुत आसान होता है बाबू, मज़ा आ जाएगा इसको बनाने में। यही तो एगो टॉपिक है मैथ में जो मज़ा आता है पढ़ने में, ठीक है। D, D square D cube, ठीक है। इसी को सिंबॉलिक फॉर्म में कन्वर्ट करने के बाद इस सारे इक्वेशन को एफ डी के टर्म में लिख देते हैं, ठीक है। और उसको एक्जुलरी इक्वेशन बनाते हैं, यानी जहाँ डी था ना सिंपली एम पुट कर देते, जहाँ जहाँ डी है वहाँ वहाँ एम पुट कर देते हैं, बराबर जीरो। फिर वैल्यू एम निकाल लेते हैं और सी एफ का वैल्यू निकालते हैं। तो ये फ्लो चार्ट है, ठीक है। आपको क्वेश्चन बताएंगे, बहुत मजा आएगा, बहुत मजा आएगा, बोल रहे हैं ना, खाली एक बार देख के देखिए। Writing of C F for value of M, तो वैल्यू ऑफ एम है, यहाँ पे सी एफ है, तो रियल एंड डिस्टिंक्ट, अगर value minus two three five हो तो इसको सी एफ कैसे लिख सकते हैं, ठीक है। तो सी एफ लिखने के लिए सबसे पहले सीखना पड़ेगा आपको। अगर जैसे रूट निकालते हैं, फैक्टराइज जानते हैं, फैक्टर करने पे जो वैल्यू आता है, जैसे मान लीजिए x cube plus three x plus two है, इसका फैक्टर करने पे मान लीजिए x is equal to to आया और माइनस थ्री आया, तो ऐसी करते हैं जो कोई इक्वेशन होता है उसको फैक्टर करते हैं, फैक्टराइज करते हैं, वहाँ उसका कोई रूट वैल्यू आता है, उस रूट को क्या करना होता है, सी एफ में कन्वर्ट करना होता है। तो अभी जो पॉइंट सिखा रहे हैं ना, बस उसको समझते जाइएगा, ध्यान ध्यान से समझते जाइएगा, ठीक है। चलिए यहाँ पे देखिए रियल एंड डिस्टिंक्ट माइनस दो थ्री फाइव, ठीक है। अब यहाँ पे लिखना होता है सी एफ, तो ये है माइनस टू है, तो ये ऐसे लिखते हैं, देखिएगा हम लिख के सिखाते हैं। सी वन ई के पावर, सब में ई के पावर रहेगा, और यहाँ पे एक्स सब में रहेगा, ठीक है, ऐसे रहता है, फॉर्मेट बना देते हैं। सी टू ई के पावर एक्स, सी थ्री ई के पावर एक्स, ऐसे बढ़ाते जाइए। अगर देखिए तीन पॉइंट है ना तो सी थ्री तक लिखे, एक और पॉइंट रहता तो कहाँ तक लिखते, सी फोर तक लिखते, ठीक है। जहाँ तक रहेगा, जब जितना पॉइंट रहेगा उतना तक लिखना, तो यहाँ थ्री तक था तो थ्री तक लिखे। अब क्या देखना होता है कि माइनस टू है ना तो यहाँ पे माइनस टू दे दीजिए, ये थ्री है ना, दूसरा में थ्री है ना तो यहाँ थ्री दे दीजिए, ये फाइव है ना तो यहाँ पे फाइव दे दीजिए। कितना आसान हुआ, सी एफ बन गया, बन गया सी एफ, हो गया सी एफ, ठीक है। यही सी एफ है। कब, जब रूट का वैल्यू रियल हो, ठीक है, रूट का वैल्यू क्या हो, रियल हो। तो ये हो गया बात, यहाँ तक क्लियर हो गया, पहला पॉइंट क्लियर है। चलिए दूसरे पॉइंट पे आते हैं, रियल एंड रिपीटेड। रियल हो और रिपीट कर रहा हो तो रिपीट वाला में ध्यान दीजिएगा, यहाँ पे थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा। पहले कितना वर्ड है, एक दो तीन चार, तो पहले तो यहाँ पे लिख देते सी वन ई के power x plus C two e के पावर एक्स plus c three e के power x plus c four e के पावर एक्स लिख दिए, चार गो था चार गो लिख दिए। माइनस टू है ना तो यहाँ पे धर दिए माइनस टू, फिर कितना है माइनस प्लस थ्री है ना तो यहाँ पे धर दिए थ्री, ठीक है। अब यहाँ पे फिर से थ्री आ जाए, जब रिपीट करना स्टार्ट कर दे, इसको बढ़िया से लिख देते हैं एक्स, देखिए उसके बाद क्या था थ्री है ना, फिर से थ्री आ जाए, ये इन्हीं एक बार तो थ्री पुट कर दिए थे, फिर थ्री पुट करना है क्योंकि रिपीट कर गया, तो रिपीट करवा जब होता है तो उसके आगे एक्स लगा दिया जाता है, उसके आगे एक्स लगा दिया जाता है। चलिए यहाँ तक तो हो गया, फिर रिपीट कर गया तो फिर एक्स लगाएंगे तो एक्स एक्स क्या हो जाएगा, एक्स स्क्वायर हो जाएगा। यानी यहाँ पे देख रहे हैं सी वन ई के power minus two x, c two e के पावर थ्री एक्स, अब फिर रिपीट कर गया ना तो सी थ्री एक्स ई के पावर थ्री एक्स, फिर रिपीट कर गया तो एक्स स्क्वायर, अगर फिर रिपीट करता तो एक्स क्यूब, ठीक है। तो इस सबसे इस तरह से हम लोग इसका लिखते हैं। जब रिपीट वैल्यू करता है तब क्या करते हैं, उसमें एक्स के मल्टीप्लीकेशन कर देते हैं। क्लियर है। चलिए अब आते हैं इमेजिनरी में। इमेजिनरी सुने कब होता है इमेजिनरी, मान लीजिए फोर माइनस फोर का रूट निकालना है, तो माइनस फोर का कभी रूट निकलता है, नहीं निकलता है। तो इसको हम लोग कैसे निकाल देते हैं, पहले माइनस आई वन का अलग कर देते हैं या टू को अलग करते हैं। माइनस वन को क्या कर देते हैं, आई का नाम दे देते हैं, ठीक है। तब प्लस माइनस टू आई, तो यही होता है ना, सबको पता है ना इमेजिनरी ऐसे निकलता है। तो जब इमेजिनरी रहे तो हम लोग उसको पहले तो दो गो है, देखिए प्लस माइनस थ्री है, कोई भी अंडर रूट का होता है तब प्लस माइनस लेकर निकलता है। तब प्लस माइनस का मतलब एक बार थ्री आई है, एक बार क्या है माइनस थ्री आई है, तो दो वैल्यू है ना, तो इसका सी वन और उसको देखिए जब इमेज इमेजिनरी हो तो कॉस साइन में लिखते हैं। देखिएगा यहाँ पे ध्यान से देखिएगा, लिख के दिखाते हैं। सी वन थ्री है ना, तो यहाँ पे हो जाएगा कॉस थ्री एक्स, ठीक है। और फिर प्लस सी टू, फिर कितना है थ्री है ना, तो हो जाएगा साइन थ्री एक्स, ठीक है। तो जब भी इमेजिनरी रहे तो इमेजिनरी के लिए हम लोग क्या लिखते हैं, कॉस साइन लिखते हैं, कॉस साइन लिखते हैं। तो plus three plus minus three i है तो उसको c one cos three x और c two sine three x. Four रहता तो क्या हो जाता, सिर्फ यहाँ चेंज होता फोर फोर, ठीक है। फाइव रहता तो सब यही रहता, सी वन कॉस भी रहेगा, सी टू साइन भी रहेगा, बस चेंज क्या होगा वहाँ पे डिजिट चेंज होगा। तो अब I hope समझ आ रहा होगा धीरे धीरे। कम्प्लेक्स एंड रिपीटेड, कम्प्लेक्स क्या होता है, real number plus imaginary number. तो रियल और इमेजिनरी दोनों हो तो अब कैसे बनाना है, तो ये देखिए रियल के लिए कैसे बनाते थे, ई के पावर देते थे ना, ई के पावर, तो यहाँ पे ई के पावर टू एक्स दे दिए, और इमेजिनरी का कैसे लिखते थे, c one cos three x, three है तो c two sine three x हो गया।
तो रियल का क्या हो गया, ई के पावर टू एक्स, और यहाँ पे इमेजिनरी के लिए c one cos three x plus c two sine three x. Complex and repeat कर जाए तो रिपीट कर जाए तो एक्स लगा के वही चीज़ लिखेंगे, सिर्फ क्या लगा देंगे, एक्स लगा देंगे। तो ई के power two x c one, ये रियल पार्ट वाला हो गया, ई के पावर टू एक्स, इमेजिनरी वाला क्या हो जाएगा, c one cos three x और plus c two sine three x. और रिपीट कर गया ना तो बीच में प्लस देंगे, और रिपीट करता है तो एक्स लगा, देखिए रिपीट कैसे किया था, दोनों सेम ही चीज़ है ना, दोनों सेम ही चीज़ है, रिपीट कर गया तो रिपीट कर फिर से एक्स लगाएंगे, ठीक है। ई के power two x c three cos three x plus c three sine three x, ठीक है। तो ये हो गया कंप्लीट सोल्यूशन। चलिए और है अभी एक मिसिंग वाला। मिसिंग का मतलब रियल पार्ट अलग है, इमेजिनरी पार्ट अलग है, हैं? अभी तक देख रहे थे कॉम्प्लेक्स वाला, कॉम्प्लेक्स वाला में क्या था, इस तरह से लिखा हुआ था, लेकिन यहाँ पे बीच में कॉमा लगा हुआ है, रियल पार्ट अलग है, इमेजिनरी पार्ट अलग है। तो रियल पार्ट को कैसे लिखते हैं, पहले रियल पार्ट वाला याद कीजिए, सी वन ई के पावर टू एक्स है, ठीक है। अब बीच में प्लस है क्योंकि ये अलग अलग चीज़ है तो बीच में प्लस है, और इमेजिनरी के लिए लिख दीजिए c two cos three x plus c three sine three x, ठीक है, हो गया। बस इतना ही था सी एफ में, इतना से ज़्यादा केस कभी आ ही नहीं सकता है, ठीक है, इतना ही केस ही होता है, आएगा आएगा तो इतना ही आएगा। तो चलिए क्वेश्चन सॉल्यूशन करके दिखाएंगे, मजा आएगा पढ़ने में। Solve d two y upon d x square is equal to three d y d x plus d y is equal to zero. अब यहाँ पे आपको बताए थे कि <clears throat> Y के डबल डेरिवेटिव होगा, तो डबल डेरिवेटिव को हम लोग कैसे लिखते हैं, डी टू से लिखते हैं। सिंगल डेरिवेटिव रहता तो कैसे लिखते हैं, डी से लिखते हैं, डी वाई से लिखेंगे यहाँ पे, ठीक है। और इसका कैसे लिखेंगे, सिर्फ वाई से लिखेंगे। तो इसी को चलिए सिंबॉलिक फॉर्म में कन्वर्ट करते हैं यहाँ पे। तो क्या हो गया बाबू, यहाँ पे d two y upon d x square है, तो इसका वैल्यू सिंबॉलिक फॉर्म में कैसे कन्वर्ट करेंगे, डी टू बोले थे ना कि यहाँ पे रहेगा डी टू रहेगा तो डी टू दे दीजिएगा, सिर्फ डी रहेगा तो क्या दीजिएगा, सिर्फ डी दीजिएगा, अब बाई रहेगा तो उसको सिर्फ बाई दीजिएगा, ठीक है, सिर्फ उसका बाई दीजिएगा। तो चलिए इसको बढ़ाते हैं, आगे करते हैं क्वेश्चन को। यहाँ पे टू भी होगा क्वेश्चन में, ठीक है, यहाँ पे दो भी क्वेश्चन में था, छूट गया। देखिए यहाँ पे <clears throat> which is a linear differential equation from, तो इसका वैल्यू क्या हो गया, d two y upon d x square का डी टू वाई, और यहाँ पे थ्री डी वाई का क्या हो जाएगा, थ्री। देखिए चेंज किस में, समझ में आ रहा है, सिंबॉलिक फॉर्म कन्वर्ट करने आ रहा है। देखिए फिर से बता रहे हैं, उस पर फोकस कीजिएगा। ये d two y upon d x square कहीं भी मिलेगा तो इसका वैल्यू डी टू बाई ही होगा, ठीक है। यानी इसको हम बोल रहे हैं डी टू एक्स स्क्वायर, इसको बोल दिए डी, डी टू बोल दिए, ये जो बाई है वो हो गया बाई, ठीक है। अब इसके आगे फोर लगा रहा है, फाइव लगा रहा है, तो उसको एट इज लिख दिया जाएगा, ठीक है। जैसे मान लीजिए कि five d two y upon d x square है, तो इसको आप कैसे लिखिएगा, सोचिए सोचिए जल्दी से, फाइव डी टू बाई ऐसे लिखेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे दो टू था, छूट गया है क्वेश्चन में, क्योंकि यहाँ पे सोल्यूशन दो लेकर किया गया है, तो क्वेश्चन में ही सुधार दे, दो कर दे, ठीक है। चलिए, तो यहाँ पे क्या हो गया, d two y, d two y हो गया, ये थ्री तो थ्री रह जाएगा, और d y upon d x क्या हो जाएगा, डी वाई, और ये टू डी वाई क्या हो जाएगा, two y is equal to zero, ठीक है। चलिए यहाँ पे कॉमन ले लेते हैं बाई, सब में देखिए इसमें भी बाई है, इसमें भी बाई है, इसमें भी बाई है, बाई कॉमन ले लेते हैं, d two plus three d plus two is equal to zero. अब which is the required symbolic form now from equation two. अब क्या बोले थे कि जो इक्वेशन दिया रहता है उसको हम लोग एफ डी ले लेते हैं। एफ डी का मतलब ये जो बीच में बाई को छोड़ के, बाई यानी गुना में तो उधर भागा में जीरो हो जाएगा ना जाके, यानी बाई गुना में तो उधर जाके जीरो, यही एफ डी है। एफ डी का मतलब डी में सब फंक्शन है, तो F D is equal to D square plus three D plus two. अब एक्जुलरी फंक्शन बनाने बोले थे, एक्जुलरी में जहाँ जहाँ डी है वहाँ वहाँ पुट कर दीजिए एम, बस। Now for auxiliary equation put A F M is equal to zero, we get M square plus three M plus two is equal to zero. यानी क्या था, D square plus three D plus two is equal to zero था ना, यानी सिर्फ जहाँ डी होता है ना वहाँ एम रख देते हैं, तो डी के जगह एम स्क्वायर हो गया, थ्री एम हो गया plus two is equal to zero, तो एम स्क्वायर थ्री एम को तोड़िए टू एम प्लस एम में जो तोड़ सकते हैं, plus two is equal to zero, M common हो गया एम प्लस टू, यहाँ पे वन कॉमन हो गया एम प्लस टू, फैक्टराइज कर देंगे M plus two M plus one is equal to zero, यहाँ पे M plus one is equal to zero तो M is equal to minus one, M plus two is equal to zero तो M is equal to minus two, ये सब आता है ना, आई होप आता ही होगा। तो since M is a real and distinct, ठीक है, तो जब एम का वैल्यू रियल होता था, यानी यहाँ पे क्या है माइनस वन और माइनस टू, तो जब एम का value minus one minus two है तो रियल है, तो रियल के लिए कैसे लिखने के लिए सिखाए थे, सी वन ई के पावर एक्स लिख के छोड़ दीजिएगा, सी टू ई के पावर एक्स लिख के छोड़ दीजिएगा। तो यहाँ पे क्या है, पहला में माइनस वन है तो यहाँ पे माइनस वन पुट कर दिए, और दूसरा में क्या है माइनस टू, तो यहाँ माइनस टू पुट कर दिए, यही सी एफ हो गया, यही सी एफ हो गया। कितना आसान है, बहुत आसान है ना। चलिए और क्वेश्चन करवाते हैं। अब आते हैं पी आई के लिए। पी आई में क्या होता है कि जब जे अभी की इक्वेशन देख रहे थे आप, three D plus T is equal कितना था, टू is equal to zero, तो जब बराबर में जीरो रहे ना, जब भी आर एच एस में जीरो रहेगा तो उसका वैल्यू हमेशा पी आई का वैल्यू जीरो ही होगा। जब कोई क्वेश्चन दिया रहे, जैसे इस तरह से देखिए, D two y upon d x square plus three d y plus two d d x plus three y is equal to sine x दिया रहे, तो देखिए, ओहो एक सेकेंड, बराबर के इधर देखिए, बराबर के इधर कोई पॉइंट मिल गया ना तब नहीं हो सकता है, लेकिन जब उसके क्वेश्चन के बराबर में जीरो रहे तो पी आई का वैल्यू हमेशा जीरो होता है। अब आगे बता रहे हैं, सब केस लेंगे, कभी साइन आएगा, कभी कॉस आएगा, कभी एक्स आएगा, सब पॉइंट को डिस्कस करेंगे यहाँ पे, ठीक है। तो च-, बस बने रहिए मेरे साथ, देखते रहिए। कहाँ गया, हाँ, तो पी आई के लिए देख लेते हैं। पी आई के लिए फार्मूला होता है one upon F D into R H S, ठीक है। One upon F D, F D का वैल्यू कितना है, D square plus three D plus two, और आर एच एस में क्या था, आर एच एस में जीरो था ना, देख लीजिए इक्वेशन में, आर एच एस में क्या था, आर एच एस में क्या है इधर, आर एच एस में जीरो है तो जीरो पुट कर देंगे, ठीक है। तो आर एच एस में जीरो पुट कीजिए, तो जीरो पुट कीजिएगा तो पी आई का वैल्यू जीरो हो गया। तो आपको कंप्लीट सॉल्यूशन पता है क्या लिखवाए थे, y equal to C F plus P I, C F plus P I. तो वाई इजकल टू क्या हो जाएगा, सी वन ई के power minus x plus C two e के पावर माइनस टू एक्स, जो सी एफ निकला, अब प्लस पी आई का वैल्यू क्या है, जीरो। तो सिर्फ वाई इजकल टू क्या बचेगा, सी वन ई के power minus x plus C two e के पावर माइनस टू एक्स, यही सिर्फ आंसर होगा आपका, ठीक है। तो हम लोग हर एक क्वेश्चन को देखेंगे, आपको टेंशन नहीं लेना है, ठीक है। चलिए एक इस क्वेश्चन को देखते हैं, solve y double dash plus two y dash plus two y equal to zero. तो बाई डबल डैश का मतलब समझते हैं क्या होता है, डी टू होता है, ठीक है, डी टू होता है। और सिंगल का मतलब क्या होता है, d y upon d x होता है, और plus two y equal to zero. तो d two d two upon d x square को क्या मानने बोले थे, क्या बोले थे, यहाँ पे डी है, डेल दिख रहा है, कोई दिक्कत नहीं है, डेल रहे डी रहे, ठीक है। देखिए तो डबल डिफरेंशिएशन है तो डी टू हो जाएगा, एक बार डिफरेंशिएशन है तो डी हो जाएगा, और टू वाई है तो two y equal to zero. तो यहाँ पे क्या हो गया, सिंबॉलिक फॉर्म कन्वर्ट करने आई होप सीख चुके होंगे, ठीक है। डबल डेरिवेटिव है तो डी टू हो जाएगा, सिंगल डेरिवेटिव है तो डी हो जाएगा, यहाँ two y equal to zero, ठीक है। तो यहाँ डी टू बाई यानी डी स्क्वायर, बाई कॉमन ले लिए ना, यहाँ पे बाई कॉमन हो गया, तो बाई कॉमन हो गया तो सिर्फ क्या बचा, d square plus two d plus two equal to zero, ठीक है। अब आइए इसको क्या कर देते हैं, इसका एफ डी क्या हो गया, यही वाला value d square plus two d plus two. Auxiliary equation क्या होता था, जहाँ एम है, जहाँ एम है, जहाँ डी है वहाँ पे एम पुट कर देना है। तो एम पुट कीजिएगा तो क्या मिलेगा, डी स्क्वायर को एम स्क्वायर, टू डी को two m plus two equal to zero. अब इसका वैल्यू फैक्टराइज करना पॉसिबल नहीं होता, तो हम लोग इस पे फार्मूला पे निकालते हैं ना, b minus b plus minus under root b b square minus four a c upon two a निकालते हैं ना इस पे। तो इसी पे निकालेंगे तो देखिए निकाल लेंगे minus two plus minus minus under root four minus eight by two. तो यहाँ पे इसका कितना हो जाएगा <coughs> minus two minus four upon two, two से टू कैंसिल आउट हो गया माइनस वन। यहाँ पे ये जो है टू का फोर का कितना निकलेगा, पूरा कर ही के दिखा देते हैं, एक सेकेंड रुक जाइए।
Minus two plus minus minus four हो जाएगा बटा टू, यहाँ पे माइनस टू बटा टू प्लस माइनस ए फोर का, फोर को बाहर निकाल दीजिए, तो फोर को बाहर निकालिए कितना होगा टू बटा टू, और माइनस आई माइनस वन का क्या हो जाएगा आई, टू से टू कैंसिल होगा, टू से बचा क्या minus one plus minus I, यानी M is a complex number, M is a complex number, ये यहाँ क्या है आपका कम्प्लेक्स नंबर, तो कम्प्लेक्स नंबर को कैसे लिखते थे, पहले ई के पावर रियल वाला, तो रियल में माइनस वन है, और फिर इमेजिनरी वाला को कैसे लिखते थे, सी वन कॉस एक्स और plus C two sine x. X क्यों आया, क्योंकि आई के कोएफिशिएंट में कितना वैल्यू है वन है, जितना रहता था वो उतना पुट, यहाँ पे वन है तो यहाँ पे कितना होगा वन होगा वन, तो यानी साइन एक्स ही बोलेंगे, कॉस एक्स टू यहाँ पे रहता तो क्या करते cos two x sine two x, ठीक है, तो सी एफ का वैल्यू हो गया। Now P I is written as, अब यहाँ पे भी देख रहे हैं कि इक्वेशन के बराबर क्या है जीरो है, तो जीरो है तो पी आई का वैल्यू क्या हो जाएगा जीरो। आपको हर एक क्वेश्चन बताया जाएगा, एक दो गो जीरो वाला बता रहे हैं पहले, तो जब पी आई में जीरो है, जब आर एच एस जीरो है तो पी आई क्या हो जाएगा जीरो। तो यहाँ पे वन अपॉन एफ डी ये फार्मूला होता है, one I one by F D into R H S. अगर साइन रहता तो यहाँ पे साइन लिख देते, तो जीरो है तो जीरो में मल्टीप्लाई करेंगे जीरो ही आ जाएगा। तो यहाँ पे जो इक्वेशन कंप्लीट सोल्यूशन आपका बना y equal to C F plus P I, तो ई के power minus x plus into C one cos x plus C two sine x plus zero. तो ये वाई का आपका क्या हो गया, कंप्लीट सोल्यूशन हो गया, क्योंकि यहाँ पे पी आई जीरो था तो सिर्फ क्या बचा सी एफ बचा, ठीक है। चलिए अब ये क्वेश्चन है बाउंड्री कंडीशन का, तो I hope ज़्यादा लंबा हो जाएगा वीडियो, तो आज इतना ही तक रहने देते। कल देखिए सेम क्वेश्चन है, खाली उसमें कुछ बाउंड्री कंडीशन लगा के पूछ सकता है, ठीक है, तो इसके बारे में हम लोग कल चर्चा करेंगे, ठीक है। तो।